Hi everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. आज बनाएँगे बहुत ही अलग तरीके से बैगन की सब्ज़ी, जिसमें आपको आलू डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस करना ही है आपको बैगन को वॉश करना है। सबसे पहले तो अच्छे से वॉश कर लेना। उसके बाद बीच में से जिस तरीके से मैं कट कर रही हूँ ना, वैसे ही कट करना है। आप चाहे तो इसमें जो बैगन की डंडी होती है ना, वो भी डाल सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है इसको। इसके साथ और ज़्यादा अच्छा मतलब टेस्ट आता है, पक जाती है तो। बट मैंने यहाँ पे काट दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा ही कुछ सूखी हुई सी हो रही थी। और बैगन को इस तरीके से ना बड़ा बड़ा आपको काटना है, लंबा लंबा, और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं करना है और ना बहुत ज़्यादा पतला करना है, और लंबे लंबे तरीके से आपको काटना है। ये मैंने ना काफ़ी पहले एक रेस्टोरेंट में खाई थी, जिसको मतलब इस सब्ज़ी को ना उन्होंने नाम दिया था भगाड़ा बैगन। तो अब पता नहीं लोगों को इसका नाम पता है नहीं पता है, बट मैं इसको तब से भगाड़ा बैगन बोल के ही बनाती हूँ घर में कि भगाड़ा बैगन बनाने जा रही हूँ। तो इस तरीके से सारे ही बैगन काट लेंगे। और जब भी आप बैगन को काटें ना, उस टाइम पे आप एक डब्बे में पानी भर के या एक बर्तन में पानी भर के रख लीजिए, ताकि जैसे जैसे आप काटते जाए बैगन को वैसे वैसे आप पानी में डालते जाएँ, नहीं तो बैगन काला हो जाता है। और साथ में ही मैं लूँगी यहाँ पे तीन से चार प्याज, मीडियम साइज़ के मैंने तीन प्याज लिए हैं और तीन ही बैगन लिए हैं। तो इसमें ये मैं इस हिसाब से लेती हूँ, अगर एक बैगन लिया है मैंने मीडियम साइज़ का तो एक प्याज लेती हूँ, और दो लिया है तो दो प्याज लेती हूँ। तो इस तरीके से मैं प्याज को भी ना रफली चॉप कर लूँगी, मोटा मोटा लंबा लंबा कट करना है आपको। यहाँ पे फ़ाइन चॉपिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। और साथ ही में मैं ले लूँगी तीन चार बड़ी मिर्ची, ये थोड़ा स्पाइसी बनता है तो अच्छा बनता है, तो मैं मिर्ची ले रही हूँ हरी वाली यहाँ पे। और लंबा लंबा काट के एक साइड कर लूँगी पहले तो, और फिर मिर्ची को भी लंबा लंबा ही काटना है आपने। इस सब्ज़ी की एक चीज़ बड़ी अच्छी लगती है मुझे, मतलब बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं डलते हैं और टमाटर भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है आपको, सिर्फ़ और सिर्फ प्याज ज़्यादा लगता है यहाँ पे और हरी मिर्ची का काम है। तो और बनती भी पाँच से सात मिनट में है, क्योंकि सिर्फ बैगन गलाने होते हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो एक बड़ी कढ़ाई ली है मैंने, क्योंकि बैगन के बड़े बड़े टुकड़े हैं तो थोड़ा ना बर्तन का साइज़ बड़ा लेना आप। और यहाँ पे तेल भी थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा इस सब्ज़ी में, सिर्फ बैगन पकाने हैं वो भी बिना पानी के। तो तेल गरम हुआ, उसमें सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है। जीरा थोड़ा सा चटक गया, उसके बाद मैं यहाँ पे प्याज डाल दूँगी जो मैंने काटा था, और इसको अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। हल्का हल्का सा ब्राउन करेंगे हम इसको, मतलब फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तक ही कुक करेंगे दोनों चीज़ों को। और उसके बाद हम फ्राई होने के बाद यहाँ पे बैगन डाल देंगे उसमें। और इस बैगन को बनाने के लिए ना आपको मतलब ज़्यादा टाइम लगेगा ही नहीं, फटाफट से बन जाते हैं ये और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। आप ट्राई करना बना के, जो लोग बैगन खाना पसंद नहीं करते ना उनको भी अच्छा लगने लगेगा। और इसको दो तरीके से भी आप बना सकते हैं, जिनको छिलके के साथ बैगन खाना पसंद नहीं है ना, आप छिलके भी हटा सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैंने लिया मसाला, मतलब हल्दी ली है, मिर्ची ली है, धनिया पाउडर। हल्दी मैंने आधा चम्मच ली, मिर्ची भी आधा चम्मच ली है और धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच डाला है छोटा। तो बस यही मसाले जाएँगे और नमक जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग।
आधा पौना चम्मच मैंने नमक डाला है, क्योंकि बैगन देखने में तो बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन जब वो सूख जाता है तो बहुत थोड़ा हो जाता है। तो आप पहले ही बहुत ज़्यादा नमक मत डालना कभी भी, अगर सिर्फ बैगन बना रहे हो तो। और इसको मसाले के साथ भी थोड़ा सा भून लिया है। अब डालूँगी मैं यहाँ पे बैगन, जो मैंने पानी में डाल के फिर छन्नी में छानने के लिए रख दिए थे, ताकि ये सूख जाए, ज़्यादा ऐसे ना रहे कि पानी में मतलब भीगे भीगे से रहते हैं ना, तो उससे क्या है ये Bhagara baingan बनाने में ना बहुत दिक्कत होती है, पानी छोड़ देते हैं फिर बैगन। तो सुखा लिए थे मैंने आधा घंटा ऐसे साइड में छोड़ के। तो अभी क्या है, आप बिल्कुल सूखे हैं ना, आराम से ये पक सकते हैं, बहुत अच्छे से बनेंगे। और मिक्स करेंगे हम मसाला अच्छे तरीके से। थोड़ा बड़ी कढ़ाई ली थी इसीलिए मैंने, ताकि बाहर ना निकले। और मिक्स करने के बाद इस पर ढक्कन लगा देना और पकने के लिए छोड़ देना है। और आपको बीच-बीच में इसको चलाना बहुत ज़रूरी है। एक से दो मिनट के गैप में ना आप इसको दो तीन बार चला लेना और छः सात मिनट में ये बन के रेडी भी हो जाती है। तो ढक्कन लगाऊंगी, फिर एक से दो मिनट बाद मैंने चेक किया तो आप देख सकते हो बैगन पूरे तरीके से बैठ चुके हैं, मतलब गल रहे हैं वो धीरे-धीरे। तो यहाँ पे एक बार चला लेंगे ताकि तला ना लगे बैगनों को। और बिल्कुल भी मतलब आप देख रहे हो ना, ये तेल थोड़ा हल्का हल्का छोड़ना चालू हो गया और जैसे जैसे ये पकता जाएगा वैसे वैसे ये तेल छोड़ देगा। तो लास्ट में जिन लोगों को तेल खाना पसंद नहीं है ज़्यादा, आप ये भी कर सकते हो कि कढ़ाई को थोड़ा सा टेढ़ा करके निकाल के आप साइड में कर दें तेल को और अपनी सब्जी को साइड में निकाल के खा लीजिए। बट मैं तो ऐसे ही खा लेती हूँ क्योंकि मुझे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है इसी तरीके से, और Bhagara baingan बनते भी इसी तरीके से हैं। तो देखो आप कितना अच्छा लग रहा है देख के। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, मेरे कहने से बहुत टेस्टी बनेगा। और अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो हरी मिर्ची डालना, बहुत मस्त बनेगा, मतलब स्पाइसी तो मज़ा आ जाता है इसको खा के। गर्मा गर्म पराठे या रोटी के साथ सर्व करो। ये बन चुका है, गैस बंद कर दिया है मैंने। तो बस लास्ट का काम बाकी है, वो है हरा धनिया डालने का, जो कि बहुत ही ज़रूरी है डालने के लिए। तो मैं तो हर सब्जी में डालती हूँ, कभी नहीं भूलती डालना। तो ये मेरा फेवरेट है इसलिए मैंने डाल दिया है। और रेडी हमारी सब्जी। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.